आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न इसमें हमसे क्या कह रहे हैं। बिंदु एक तीन की रेखा दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर छः से दूरी, जो कि रेखा चार एक्स प्लस वाई बराबर सात के समांतर मापी गई है, कितनी है? तो देखिए, यहाँ पर सबसे पहले मैंने क्या करा है कि एक रेखा खींची है। ये नीले रंग से जो खींची है, ये रेखा कौन सी है? ये रेखा है दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर छः। ठीक है, अब इसके सापेक्ष ये बिंदु है, तो इस बिंदु से मुझे इस रेखा की क्या निकालनी है, दूरी निकालनी है। तो मैं क्या करूँगा, इस बिंदु से इस रेखा पर एक तरह से लंब डाल दूँगा। ठीक है, वही इसके बीच की दूरी होगी। ठीक है ना, यही दूरी होगी इसकी। लेकिन यहाँ पर क्या है कि ये इन्होंने कहा है कि जो कि रेखा चार एक्स प्लस वाई बराबर सात के समांतर मापी गई है। ठीक है, अब ये हमें एक रेखा दी हुई है कोई चार एक्स प्लस वाई बराबर सात, तो इसके हमने समांतर ये दूरी मापी है। तो हमें क्या करना पड़ेगा कि इस रेखा का इस बिंदु जो यहाँ पे दिया है हमें एक तीन, इससे जाने वाली और इस रेखा के समांतर रेखा का समीकरण मुझे निकालना पड़ेगा, यानी इस रेखा का मुझे समीकरण निकालना पड़ेगा। तो मैं क्या करूँगा, रेखा चार एक्स प्लस वाई बराबर सात के समांतर रेखा का समीकरण, समांतर रेखा का समीकरण। तो देखिए, किसी रेखा के समांतर रेखा का समीकरण क्या होता है, गुणांक तो वही रहते हैं, मतलब चार एक्स प्लस वाई ही रहेगा, लेकिन बराबर लैम्डा हो जाता है। ठीक है, अब इसके बाद हमें लैम्डा का मान निकालना पड़ेगा, इसको हम समीकरण एक मान लेते हैं। क्योंकि ये जो रेखा है, क्योंकि ये रेखा कौन से बिंदु से होकर जा रही है, देखिए ये बिंदु P से होकर जा रही है, क्योंकि रेखा बिंदु P एक तीन से होकर जाती है, इससे होकर जाती है, तब क्या होगा बताइए, तब हम क्या करेंगे। अब देखिए, हमें इन्होंने दूरी पूछी थी, ठीक है। अब वैसे अगर हमें किसी बिंदु से दूरी निकालनी होती है तब तो हम सीधा-सीधा निकाल देते हैं, लेकिन यहाँ पर हम लंब डालकर नहीं निकालेंगे दूरी, ठीक है। यहाँ पर हम लंब डालकर नहीं निकालेंगे, क्योंकि ये जो रेखा है ये कोई ज़रूरी नहीं कि इस पर बिल्कुल लंब ही हो, ये यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि ये लंब ही हो, ये तो मैंने ऐसा चित्र बना दिया है, ये रेखा इस तरह से भी हो सकती है। तो फिर जब आप इसके समांतर दूरी नापेंगे इस बिंदु से, तो वो भी कैसे होगी, वो भी कुछ इस तरह से ही होगी, ठीक है। तो इसलिए मुझे इस रेखा का समीकरण निकालना पड़ रहा है। अब मैं क्या करूँगा, ये बिंदु इस रेखा में रखूँगा तो क्या आ जाएगा, चार गुणा एक प्लस तीन बराबर लैम्डा, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, चार एकम चार और तीन सात, यानी लैम्डा बराबर कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब जो रेखा का समीकरण आ गया वो क्या आ गया, चार एक्स प्लस वाई बराबर सात ही आ गया इस रेखा का भी समीकरण, ठीक है। चलिए अब इसके बाद हम क्या करेंगे, अब इसके बाद हम यहाँ पर एक मतलब क्या करेंगे बताइए, यहाँ पर इस रेखा का और जो हमारी ये वाली रेखा है दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर छः, इन दोनों का प्रतिच्छेद बिंदु निकालेंगे। तो प्रतिच्छेद बिंदु कैसे निकलेगा बताइए, प्रतिच्छेद बिंदु, तो प्रतिच्छेद बिंदु कैसे निकलेगा कि इन दोनों को हम सॉल्व कर लेंगे। तो चार एक्स प्लस वाई बराबर सात है और यहाँ पर दो एक्स प्लस तीन, तो इस समीकरण में मैं दो से गुणा कर दे रहा हूँ, तो क्या आएगा चार एक्स और तीन दूनी छः वाई और बराबर कितना आ जाएगा बताइए, छः दूनी बारह हो जाएगा ये, ठीक है। अब ये माइनस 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 हम दो को घटा देंगे, तो माइनस के छः में से वाई जाएगा तो कितना बचेगा, माइनस के पाँच वाई, और बारह में से सात जाएगा तो ये बचेगा माइनस का पाँच, ठीक है। तो y बराबर कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। फिर x बराबर कितना होएगा, x बराबर आपका आ जाएगा सात माइनस का कितना y और बटे में चार, ठीक है। तो यानी कि सात माइनस का एक बटे में चार, यानी कि छः बटे में चार, यानी कि तीन बटे में दो, तो x बराबर आ गया तीन बटे दो। अतः अतः प्रतिच्छेद बिंदु, अतः प्रतिच्छेद बिंदु क्या होगा बताइए, प्रतिच्छेद बिंदु यही हो जाएगा तीन बटे दो कॉमा एक। तो इसका मतलब कि ये वाला जो बिंदु है जहाँ पर ये दोनों रेखाएँ प्रतिच्छेद कर रही हैं, ये बिंदु यहाँ पर कौन सा है, ये बिंदु है यहाँ पर तीन बटे दो कॉमा एक, ठीक है। अब इस बिंदु और मैंने मान लिया कि ये बिंदु Q है, तो इन दोनों के बीच की दूरी मैं ये निकाल सकता हूँ दूरी सूत्र से। तो क्या आ जाएगी इनके बीच की दूरी, तो बीच की दूरी बराबर आ जाएगी अंडर रूट के अंदर एक माइनस का तीन बटे दो का होल स्क्वायर प्लस एक माइनस का तीन का होल स्क्वायर, क्योंकि दूरी का सूत्र क्या होता है, d बराबर अंडर रूट के अंदर x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर आप x one y one x two y two किसी को भी मान सकते हैं, चाहे तो इसे एक्स वन वाई वन मान लीजिए और ये वाला जो बिंदु है P, इसको आप x two comma y two मान लीजिए, ठीक है? तो ये आ जाएगा। अब इसके बाद क्या करेंगे, इसको सरल करेंगे तो दो एक में से डेढ़ जाएगा तो कितना बचेगा, आधा बचेगा, यानी एक बटे दो का स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा माइनस दो का स्क्वायर और यहाँ पे भी माइनस आएगा। फिर ये किसके बराबर आ जाएगा, अंडर रूट के अंदर एक बटे चार और ये आ जाएगा दो का स्क्वायर, ये भी चार हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, चार चौक सोलह, यानी एक प्लस सोलह बटे में चार, तो ये कितना हो जाएगा बताइए, ये यहाँ से आपका आ जाएगा अंडर रूट के अंदर सत्रह बटे में दो, ये आपका उत्तर होगा। यानी कि उस रे बिंदु की इस रेखा से जो दूरी है वह अंडर रूट सत्रह बटे दो है, जो कि रेखा चार एक्स प्लस वाई बराबर सात के समांतर मापी गई है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।